नमस्कार दोस्तों जादा पॉर्ण देखकर हस्तना थुन करने का कारण से जो एरेक्टायल डिसफंक्शन होता है जिसे हम लोग इंगलिस में P.I.E.D. यानि पॉर्ण इंडिूस्ट इरेक्टायल डिसफंक्शन जिसे हम लोग कहते है इसका हल क्या है आज हम लोग यह जानें इस वीडियो में तो मैं डॉक्टर सुप्रयोत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत है मेरा इस यूटूब चैनल होमियोकेट टिप्स पे तो पॉर्ण इंड्यूस्ट इरेक्टाइल डिसफंक्शन से कैसे छुटकारा पाया जाए कैसे निजात पाया है साइड अफेक्ट और प्रोणोग्राफी के नाम से उस वीडियो में मैंने एकदम सरल भासा में समझाया है एकदम पॉइंट टू पॉइंट यह समझाया है कि कैसे वाचिंग पॉइंड एक आदमी को नापुंसक बना देता है और आज हम लोग यह समझेंगे कि जिनको प पॉइंट देखकर हस्तमय थुन करने का कारण से अगर आपको रेक्टाइल डिस्फंक्शन का प्रोब्लम आ रहा है तो उसी समय तुरंत आपको पॉइंट देखकर हस्तमय थुन करना बंद करना होगा मैंड सेटाप में बदलाव लाना पड़ेगा कि मुझे हस्तमय थुन गए करना है मदलब नहीं करना है चाहिए कुछ भी हो जाए एक दम अपने आपमें किसम खाले लेना है कि कुछ भी हो जाए मेरा इस चैनल का उपर 4-5 आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे और आप उन वीडियो को देखकर अगर 50% भी फॉलो कर लेते हो तो मेरा आपसे दावा है कि आपके रेक्टाइल डिस्फंक्शन का प्रॉब्लेम यहीं पर समाफ्थ हो जाएगी आपको इसके लिए कोई मेडिसन खाने की जरूती नहीं पड़ेगी और थर्ड जो पॉइंट मैं अपना पेसेंट को करने को कहता हूँ वो यह है कि पेसेंट को कम से कम 7-8 घंटा एक अच्छी नींद उनको लेने के लिए में कहता हूँ क्योंकि सही से नींद लेने से हमारा बॉड़ी फिर से रिचाज हो जाती है और हमारा सरीर का अंदर भरपूर मात्रा में हुर्जा जो है पैदा होती है और इसके इलावा अगला जो पॉइंट है वो यह है कि हमेशा आपने आपको बीजी रेखने के ट्राइ करें और जितना हो सके isolation को avoid करिये मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि क्योंकि जब भी आप अकेले में रहेंगे जब भी आप अलोन रहेंगे तो उसी समय आपको हस्त मैं थुन करने के इच्छा होगी और यह हस्त मैं थुन करने वाली इच्छा इसका सोच ही आपका दिमाग में ना आए इसलिए आपको isolation avoid करना होगा ड्राइ करें आपने आपको कोई काम में busy रखने के लिए तो दोस्तों यह जो steps मैंने आपको भी बताए है इसे अगर आप इमांदारी के साथ करेंगे कम से कम 15 दिन के लिए भी करेंगे तो मेरा आपसे दावा है कि आपका यह जो सोच है पॉन देखकर हस्त मैं थुन करना यह कम से कम 50% तक यहीं पर कम हो जाएगा और अगर फिर भी आपको ऐसा लगता है कि यह सब कुछ करने के बाबुजूद भी आपका यह जो आदत है यह छूट नहीं रही है आपसे तो फिर आप उस कंडिसन में दो होमोपतिक मेडिसिन लेकर आईए एक कारसिनोसिन वानेम और दूसरी मेडिसिन का नाम है स्टाविसेगरिया वानेम पहले आप carcinosis 1M का एक single dose ले लीजिए और फिर उसके बाद stabisagriya को 15-15 दिन छोड़कर एक-एक single dose आप ले लीजिए ऐसा करके stabisagriya को आप तीन बार ले लीजिए लेकिन carcinosis अगर आप आज लेते हैं तो आज से 15 दिन बाद ही आप stabisagriya 1M का एक single dose लीजिए आप देखेंगे कि आपका ये जो हस्त मातुन करने का जो इच्छा है ये पूरी तरक समाप्त हो गया हो सकता है excessive हस्त मातुन करने का कारण से आपका अंदर जो weakness आया है ये इसी दो medicine से ठीक हो जाए क्योंकि बहुत patient को मैंने ठीक होते हुए देखा भी है और in case अगर ये दो medicine से ठीक नहीं होता है तो फिर आपको घबराने का जरूरत नहीं है होमोपैथी में इस तरह के condition के लिए धेलो medicines है जो कि as per patient symptoms as per patient modalities दिया जाता है आप अगर कोई एक personality होमोपैथ के पास से जाकर appointment लेंगे तो मेरा आपका दावा है कि इस तरह का problem से आपको आई हुई जो weakness है ये completely ठीक हो जाएगा होमोपैथी से और अगर आपका mind में होमोपैथी को लेकर कोई doubt है कि होमोपैथी काम करता है की नहीं जल्दी से काम करता है की नहीं तो सिर्फ मैं आपको एक ही बात बताऊंगा करता है कि पेसरेंट पहले कैसा था treatment से पहले और अब treatment के बाद कैसा है ये कैसा फिल कर रहे है ये सिर्फ आपको मेरा ही चैनल का उपर देखने को मिलेगा दोस्तों मैं मेरा इस चैनल का उपर community tab में पेसरेंट पिक्चर भी डालते रहता हूं कि पेसरेंट जब प्रॉब्ल आसा इसलिए करता हूं ताकि आप लोगों को होमोपैथी का असल जो power है उसका realization हो और होमोपैथी का प्रती आपका जो trust है वो build हो तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही पेंड करता हूं so thank you very much and have a good day